नमस्कार, आलोक महाराज की एजुकेशनल वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें मैं anupamalok Baudh Dharm तथा उसके प्रवर्तक gautam buddha के बारे में बताऊंगा, जो कि बीपीएससी, एसएससी, रेलवे तथा बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कारगर सिद्ध होगी। प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में Baudh Dharm से तथा gautam buddha से संबंधित तीन चार प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं। अतः इस वीडियो को ध्यान से देखिए, ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगी। तो प्रश्नों का सिलसिला शुरू करने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल anupam gyan को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को अवश्य दबा दें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए प्रश्न का सिलसिला शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न, gautam buddha का जन्म कब हुआ था? प्रश्न को एक बार और सुनिए, gautam buddha का जन्म कब हुआ था? उत्तर, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। gautam buddha का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कहाँ हुआ था भाई? लुम्बिनी वन में। जब उनकी माता मायके जा रही थी तो लुम्बिनी वन में gautam buddha का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। ये लुम्बिनी वन कहाँ है? तो लुम्बिनी वन नेपाल की तराई में है। ठीक है, लुम्बिनी वन नेपाल की तराई में है। अब दूसरा प्रश्न, gautam buddha को महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? प्रश्न एक बार और सुनिए, gautam buddha को महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? उत्तर, कुशीनगर में। यह कुशीनगर कहाँ है भाई? तो कुशीनगर उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में अवस्थित है। कुशीनगर उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में अवस्थित है, जहां पर gautam buddha का महापरिनिर्वाण चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। चलिए तीसरा प्रश्न शुरू करते हैं। तीसरा प्रश्न है, Baudh Dharm के प्रमुख संप्रदाय कितने हैं? प्रश्न एक बार सुन लीजिए, Baudh Dharm के प्र-, प्रमुख संप्रदाय कितने हैं? उत्तर, पांच। ये पांच कौन कौन से हैं? पहला हीनयान, दूसरा थेरवाद, तीसरा महायान, चौथा ब्रजयान और पांचवा नवयान। ठीक है, चलिए चौथा प्रश्न, दुनिया में Baudh Dharm के कितने अनुयायी हैं? प्रश्न एक बार और सुन लीजिए, दुनिया में Baudh Dharm के कितने अनुयायी हैं? उत्तर, करीब दो अरब। दुनिया में Baudh Dharm के करीब दो अरब अनुयायी हैं। यह पूरे विश्व का उनतीस प्रतिशत हिस्सा है। यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा धर्म है। तो पहला धर्म कौन सा है भाई? पहला धर्म ईसाई है। चलिए पांचवा प्रश्न, gautam buddha के माता पिता का क्या नाम था? प्रश्न एक बार सुन लीजिए, gautam buddha के माता पिता का क्या नाम था?
उत्तर, पिता का नाम सुर्योधन और माता का नाम माया देवी था। ये सूर्योधन कहाँ के राजा थे? तो सूर्योधन कपिलवस्तु के राजा थे और माता माया देवी जो थी, जिसकी मृत्यु सात दिन में हो गई और उसकी gautam buddha की मौसी थी गौतमी, जिसने gautam buddha का पालन पोषण किया। gautam buddha की मौसी कौन थी? गौतमी। ये पूछता है हमेशा, gautam buddha की मौसी गौतमी थी जो gautam buddha का पालन पोषण की। छठा प्रश्न, gautam buddha का बचपन का नाम क्या था? प्रश्न एक बार सुन लीजिए, gautam buddha का बचपन का नाम क्या था? उत्तर, सिद्धार्थ। क्या नाम था? सिद्धार्थ। यह नाम उसके जन्म के पांच दिन के बाद पड़ा। ठीक है, सिद्धार्थ नाम उनके जन्म के पांच दिनों के बाद पड़ा। सातवां प्रश्न, सातवां प्रश्न, gautam buddha को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? प्रश्न एक बार सुन लीजिए, यह हमेशा पूछता है, gautam buddha को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? उत्तर, गया में। यह गया कहाँ पर है? तो गया बिहार में पड़ता है, जो आज बोध गया के नाम से प्रसिद्ध है। यहीं पर निरंजना नदी के किनारे पीपर के पेड़ के नीचे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। गया में एक विश्वविद्यालय भी है जिसको बोध गया नाम से प्रसिद्ध है। चलिए आठवां प्रश्न, gautam buddha की पत्नी का क्या नाम था? प्रश्न एक बार और, gautam buddha की पत्नी का क्या नाम था? उत्तर, यशोधरा। यशोधरा, राजकुमारी यशोधरा कुलीय वंश के राजा सुप्त बुद्ध और उनकी पत्नी पमिता की पुत्री थी। यशोधरा किसकी पुत्री थी? तो सुप्त बुद्ध और पमिता की पुत्री थी। सोलह वर्ष की उम्र में यशोधरा का विवाह gautam buddha से हुआ था। कितने वर्ष की उम्र में? तो सोलह वर्ष की उम्र में यशोधरा का विवाह gautam buddha से हुआ था तथा बुद्ध ने उनतीस वर्ष की आयु में यशोधरा को छोड़कर सन्यासी बन गए। यशोधरा का एक पुत्र भी था, उस पुत्र का क्या नाम था भाई? तो उस पुत्र का नाम था राहुल। चलिए अब नौवां प्रश्न, gautam buddha ने ज्ञान प्राप्ति के बाद पहला उपदेश कहाँ दिया? ये भी हमेशा पूछता है, competitive exam में हमेशा पूछता है कि gautam buddha ने ज्ञान प्राप्ति के बाद पहला उपदेश कहाँ दिया था?
तो इसका उत्तर होगा सारनाथ। तो यह सारनाथ कहाँ है? सारनाथ उत्तर प्रदेश में है। सारनाथ उत्तर प्रदेश के बनारसी के निकट अवस्थित है। सारनाथ से ही धम्म चक्र प्रवर्तक प्रारंभ किया गया था। यह स्थान Baudh Dharm का प्रधान केंद्र था, किंतु मोहम्मद गोरी ने आक्रमण कर इसे नष्ट कर दिया था। किसने नष्ट किया था? मोहम्मद गोरी ने इसे आक्रमण कर इस Baudh Dharm के प्रधान केंद्र को नष्ट कर दिया था। ठीक है, दसवां प्रश्न, gautam buddha की अस्थियां कहाँ रखी गई है? प्रश्न एक बार और सुनिए, gautam buddha की अस्थियां कहाँ रखी गई है? उत्तर पावागढ़। उत्तर पावागढ़। पावागढ़ कहाँ है? चंपानेर। चंपानेर गुजरात राज्य का एक प्रसिद्ध बौद्ध स्थली है, जो बौद्ध जो बड़ौदा से तेईस मील चंपानेर रोड स्टेशन है, वहां से बारह मील आगे पावागढ़ बौद्ध स्तूप है। ठीक है, ग्यारहवां प्रश्न, gautam buddha के केश तथा नख कहाँ संरक्षित रखे गए हैं? प्रश्न एक बार और सुन लीजिए, gautam buddha के केश और नख नाखून कहाँ सुरक्षित रखे गए हैं? उत्तर कौशाम्बी। कौशाम्बी में gautam buddha के केश और नख को सुरक्षित रखे गए हैं। तो यह कौशाम्बी कहाँ है? यह भी उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जिले में भरवारी स्टेशन से भरवारी स्टेशन से कहाँ है? सोलह मील पर अवस्थित यह नगरी यमुना नदी के किनारे बसी हुई है। इस क्षेत्र में कोसम नाम का ग्राम है। यहाँ एक स्तूप के नीचे बौद्ध भगवान की केश और नख को सुरक्षित रखा गया है। ठीक है, चलिए बारहवां प्रश्न, gautam buddha ने कितनी बौद्ध संगतियां की थी? प्रश्न एक बार और सुन लीजिए, gautam buddha ने कितनी बौद्ध संगीति की थी? gautam buddha ने कितनी बौद्ध संगीति की थी? ये भी पूछता है हमेशा कि gautam buddha ने कितनी बौद्ध संगीति की थी। तो इसका उत्तर होगा चार। gautam buddha ने चार बौद्ध संगीति की थी। तो यह चार संगीति कहाँ पर कहाँ पर है? तो पहला बौद्ध संगीति राजगृह में, दूसरा बौद्ध संगीति वैशाली में, तीसरा बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में तथा चौथा और अंतिम बौद्ध संगीति कश्मीर में। ठीक है, चार हो गए। पहला हो गया राजगृह में, दूसरा वैशाली में, तीसरा पाटलिपुत्र में और चौथा कश्मीर में।
चलिए तेरहवां प्रश्न, गौतम gautam buddha के उपदेश किस ग्रंथ में संकलित है? प्रश्न एक बार और सुनिए, ये भी पूछता है हमेशा, हर एक कंपटीशन में पूछता है यह, gautam buddha के उपदेश किस ग्रंथ में संकलित है? उत्तर, त्रिपिटकों में, त्रिपिटक में। gautam buddha के उपदेश त्रिपिटक में है और त्रिपिटक बौद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए हैं। जितने भी उपदेश दिए हैं किसमें दिए हैं? पाली भाषा में, जो त्रिपिटक में संकलित है। तो त्रिपिटक के भी तीन भाग हैं। कौन कौन से भाग हैं? विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। कौन कौन से हो गए? विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। ठीक है। चौदहवां प्रश्न, gautam buddha के गुरु कौन थे? gautam buddha के गुरु कौन कौन से थे भाई? उत्तर, अलार कलम। अलार कलम पहला गुरु और दूसरा थे गुरु विश्वामित्र। ठीक है। और उनके कुछ प्रमुख शिष्य भी थे। शिष्य कौन कौन से थे gautam buddha के? आनंद, अनिरुद्ध, महाकश्यप, रानी खेमा, देवदत्त और उपाली। कौन कौन से हो गए शिष्य उनके? आनंद प्रमुख शिष्य थे आनंद, अनिरुद्ध, महाकश्यप, रानी खेमा, देवदत्त और उपाली इत्यादि। पंद्रहवां प्रश्न, मगध के कौन से राजा ने baudh Dharm ग्रहण कर लिया? मगध के कौन से राजा जो थे baudh Dharm को ग्रहण कर लिया? उत्तर, सम्राट अशोक। कौन थे भाई? सम्राट अशोक जो थे baudh Dharm को ग्रहण कर लिया। उसके साथ साथ और से बहुत भी, उसके साथ साथ बहुत और भी राजा थे, जैसे मिलिंद। मिलिंद कहाँ के राजा थे? यूनान के सम्राट थे, यूनानी सम्राट थे मिलिंद। उसके बाद ह्वेनसांग इत्यादि बहुत से लोग जो थे baudh Dharm को ग्रहण कर लिया। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी यूजफुल लगा होगा। आगे भी ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे अपने चैनल anupam gyan को सब्सक्राइब करें और आशा करता हूँ कि वीडियो को लाइक कर दिए होंगे। अगर नहीं किए हों तो इसे करना ना भूलें। आपके एक लाइक से हमें प्रेरणा मिलती है और वीडियो बनाने के लिए। तो फिर हमारे अगले वीडियो का इंतजार करें। Okay, bye bye, thanks for watching.